क्या आपने कभी Reservation के डिबेट में पार्टिसिपेट करा है? और अगर आपने नहीं करा तो आप ट्रू इंडियन नहीं हैं। Reservation का डिबेट हमेशा बहुत ज़्यादा हीट जनरेट करता है, अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से इन्वॉल्व रहते हैं। लेकिन इस क्या ये एथिकल है, अनएथिकल है, उसको देखने के अलग अलग तरीके हो सकते हैं। तो आज हम देखने वाले हैं justice approach को लेके, और justice approach क्या है, justice-based approach कैसे चीज़ों को देखता है, वो Reservation को क्या कंसीडर करेगा, वो कैसे अलग है utilitarian अप्रोच से जो हमने पहले बताया, rights-based approach से कैसे अलग है और कैसे वो चीज़ों को देखता है। तो अब लगाते हैं justice वाला लेंस और फिर देखने की कोशिश करते हैं कि कैसे होती है। Justice का मतलब जो हमारे यहाँ वर्ड होता है न्याय। न्याय मतलब एक ऐसी अवधारणा जिसे एंशियंट टाइम से अभी तक चला आ रहा है कि न्याय के बारे में सब कंसर्न होते हैं। भारत में भी न्याय स्कूल और ऐसे करके फिलोसफी में बहुत सारी चीज़ें हैं। तो न्याय को अलग अलग थिंकर्स ने अलग अलग तरीके से डिफाइन किया है। एक थिंकर है John Rawls, उन्होंने बोला है कि ये फर्स्ट वर्च्यू है किसी भी इंस्टीट्यूशन का। जैसे ज़िंदगी में सच की जो कीमत होती है वैसे ही justice होता है किसी भी इंस्टीट्यूशन के लिए। इंस्टीट्यूशन मतलब स्टेट हो गया, कोई भी ग्रुप हो गया, कुछ भी हो गया, उसके लिए justice उतना ही इंपॉर्टेंट है। अब एक और लाइन आती है जिसे हम बोलते हैं कि अन्याय अगर कहीं भी है तो न्याय के लिए खतरा है, ये भी लाइन हमने पढ़ी हो। तो justice वाला जो अप्रोच होगा वो रखेगा कि कोई चीज़ एथिकल है अनएथिकल है, वो इस बात में निर्भर करेगी कि वो न्याय संगत है कि नहीं है। अब एक सिंपल सा एग्जांपल लेने की कोशिश करते हैं। घर में एक रोटी है, दो बेटे हैं, एक बड़ा है एक छोटा है, दोनों को भूख लगी है और बड़े वाले ने रोटी उठा के पूरा खा लिया। उसने रोटी पहले देखी, उसके रीच में थी, उसने निकाली और खा ली। क्या ये चीज़ एथिकल है अनएथिकल है? अगर आप इसको क्रिटिक करेंगे तो कैसे क्रिटिक करेंगे? तो इस चीज़ को अगर आप देखेंगे तो ये बहुत लोग इसे अनएथिकल मांगेंगे क्योंकि ये न्याय संगत नहीं लगता कि एक छोटे बच्चे को भी जरूरत थी उसको भी मिलना चाहिए। तो इस तरह की बातें आती कहाँ से हैं वो जानने की कोशिश करते हैं। तो justice में अगर आप जाएंगे तो प्लेटो की अलग understanding है, उनके हिसाब से कि justice कहीं ना कहीं एक इंस्टीट्यूशन का गुण होता है कि पूरा का पूरा जब इन चीज़ें अनजस्ट नहीं होती और इंसान वहाँ पे क्या होता है वो थोड़ा सा इंसानों पे रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं कि इंसान अपना जो नेचुरल स्वभाव है उसके हिसाब से जब प्रक्रिया करता है और हर इंसान का अलग अलग स्वभाव होता है और उस तरह से जो पूरा का पूरा स्टेट बनता है वो न्याय संगत स्टेट होता है। लेकिन जो justice की understanding हम लेने वाले हैं मॉडर्न टाइम में और जिस तरह से देखने वाले हैं, उनका नाम है John Rawls. अब John Rawls कहते हैं कि भाई न्याय संगत तरीके या न्याय क्या होता है उस पर अलग अलग लोगों ने अलग अलग डिबेट करा है, लेकिन हम John Rawls को लेते हैं क्योंकि वो भारतीय अवधारणा के बहुत नज़दीक है, BR Ambedkar की understanding के बहुत नज़दीक है। उनका ये कहना है कि justice या न्याय किसी भी इंस्टीट्यूट की पहली आ, पहला वर्च्यू होता है और वो इंपॉर्टेंट होता है। किसी चीज़ को एथिकल अनएथिकल दिखाना है तो आपको देखना है कि वो काम जस्ट है कि अनजस्ट है। अगर वो अनजस्ट है तो अनएथिकल है। अब justice के उन्होंने क्राइटेरिया बताया, एक concept दिया theory of justice, जहाँ पे वो Veil of ignorance की बातें करते हैं कि भाई न्याय क्या है नहीं है। ये अगर मैं डिसाइड करूंगा, मान लीजिए कि Reservation पे डिबेट करने के लिए कोई अनरिजर्व से है तो उसको अपोज करेगा, कोई Reservation का यूज कर रहा है तो सपोर्ट करेगा। तो इसके बियॉन्ड जाते हैं तो कहते हैं कि एक ऐसी सिचुएशन में जाते हैं जहां पे हम पर्दा डाले रहेंगे अपने ऊपर, हमें पता ही नहीं होगा कि हम रिजर्व में हैं अनरिजर्व में हैं, और वहां पे हम डिबेट करेंगे।
मतलब अगर कोई इंसान है जिसको नहीं पता कि वो Reservation का फ़ायदा उठा पाएगा नहीं उठा पाएगा, तब वो उस चीज़ पे डिबेट करे तो ज़्यादा बेहतर डिबेट कर पाएगा। तो उस तरह से वो एक सिस्टम बनाते हैं जहाँ पे बताते हैं कि वो अपने दो प्रिंसिपल देते हैं न्याय के, कि पहला है कि जो भी चीज़ें हैं वो इस तरह से बांटी जाएं कि सब लोगों को चीज़ें मुहैया हो जाएं। सपोज करें कि आप फल बांट रहे हैं तो सबको मिले, ये पहला कंडीशन है। दूसरा है कि फल में अगर किसी को कम ज़्यादा मिलता है तो वो इस आधार पे होना चाहिए कि जो आप इक्वल ट्रीटमेंट से हटे हैं वो हमेशा जो सबसे कमज़ोर है उसके भले के लिए होना चाहिए। तो ये दो प्रिंसिपल वो देते हैं और इसी को आगे बहुत लोग डिबेट करते हैं, जिनमें Amartya Sen भी हैं, communitarian थिंकर हैं, मल्टीकल्चरल वाले थिंकर हैं, यही डिबेट चलता है। ये 1970 के आसपास की किताब आती है। तो जस्टिस बेस्ड जो अप्रोच है वो बोलेगा कि न्याय को केंद्र में रखना है और उससे चीज़ों को देखना है कि वो न्यायपूर्ण है, एथिकल है, नैतिक है या अनैतिक है। अब इसको भी अलग-अलग लोग अलग-अलग तरीके से क्रिटिक करेंगे। जैसे Reservation के डिबेट में आप देखें तो राइट वाला जो यूज करके लोग मेरिट को आगे बढ़ाते हैं कि भाई किसी बच्चे ने बहुत पढ़ाई करी है, उसके 120 नंबर हैं, दूसरे वाले को कैसे सिलेक्ट कर लिया, तो राइट बेस्ड अप्रोच यूज करते हैं। फिर कुछ लोग यूटिलिटी यूज करते हैं कि जो Reservation के थ्रू आते हैं वो उतना अच्छा काम नहीं करेंगे, ऐसी भी बातें करते हैं, तो वो यूटिलिटी वाला आर्ग्यूमेंट यूज करते हैं। लेकिन जो न्याय वाला आर्ग्यूमेंट है वो बोलेगा कि देखो, क्योंकि हिस्टोरिकली डिसएडवांटेज में रहा है एक सेक्शन बहुत समय तक, तो न्याय ये है कि उनको उनका मौका दिया जाए, उनको कुछ अलग से प्रोविजन दिए जाएं, अफर्मेटिव एक्शन दिए जाएं, ताकि वो आगे प्रोग्रेस कर पाएं और समाज में बराबरी का अधिकार एंजॉय कर पाएं। तो justice वाला ऐसे सोचने की कोशिश करेगा। इसी तरह से हर अप्रोच में आप देखें कि महिलाओं की भागीदारी के लिए विमेन Reservation बिल पे अगर आप डिबेट करेंगे तब भी justice वाला जो आर्ग्यूमेंट होगा वो Reservation की बात करेगा। मेट्रो में आप जाते हैं तो महिलाओं के जो सीट रिजर्व होती है वो भी कहीं ना कहीं justice से निकल के आती है और फिर justice को राइट में कन्वर्ट कर देते हैं। जैसे एक जस्ट ये है कि जो भी कमज़ोर है या जिसको भी ज़रूरत है, जैसे प्रेग्नेंट वीमेन हैं या बाकी लोग हैं, उनको सीट की ज़रूरत होती है, न्याय संगत है और एक अच्छी एथिकल चीज़ है कि आप उनको सीट दे दें, जगह दे दें, जो भी ज़रूरत वाले हैं, ओल्ड लोग हैं, उनको जगह दे दें। तो ये तो न्याय संगत व्यवस्था हो गई। लेकिन जब इसको कानूनी तौर पे अधिकार में कन्वर्ट कर दिया जाता है, जैसे मेट्रो में सीट रिजर्व्ड होती है लिख दिया जाता है, तो आप उन्होंने उनके राइट में कन्वर्ट कर दिया कि अगर कोई मेल वहाँ पे बैठा है तो उसको उठा भी सकते हैं। तो पूरे के पूरे अप्रोच को आपको लिंक करना है कि देखो न्याय संगत जो तरीका है ethics को देखने का वो ये है कि जो भी कमज़ोर है उसको मौका मिलना चाहिए, उसको बराबरी में आना चाहिए, उसकी व्यवस्था होनी चाहिए। अधिकार वाली व्यवस्था है कि उनको अधिकार दे दो ताकि वो क्लेम कर पाएँ कि अगर महिलाओं की सीट में कोई बैठा है तो उसको उठा देंगे, उनका वो अधिकार है और उठाना भी चाहिए। सेम अगर सीट रिजर्व्ड है ओल्ड पीपल के लिए तो वो उनका अधिकार है कि कोई वहां बैठा है तो उसको उठा देंगे। तो इस तरह से आपको लिंक करना है। अब इसके भी अलग-अलग तरीके के लोग क्रिटिक करते हैं। जैसे एक क्रिटिक आता है Amartya Sen का कि वास्तव में क्या पॉसिबल है ऐसी व्यवस्था बनाना, कि ये तो बड़ा ऑब्स्ट्रैक्ट सा है ना, आपने बता दिया कि भाई ये चीज़ें करेंगे तो न्याय संगत है, लेकिन वास्तव में क्या ये एक्चुअल में कन्वर्ट हो पा रहा है, लोग क्या ये बातें मानते हैं। सिंपल देखते हैं कि जैसे डावरी को लेकर है, दहेज प्रथा को लेकर है, तो रूल्स बने हैं, न्याय संगत तरीके से हैं, महिलाओं का अधिकार है कि कोई डावरी ले तो केस करें, सारी चीज़ें हैं, लेकिन क्या डावरी बंद हो रही है? तो वो एक्चुअलिटी के बारे में करेंगे कि क्या एक्चुअल में ये लोगों के बिहेवियर में आ पा रहा है। दूसरा एक कम्युनिटेरियन जो क्रिटिक होते हैं, जो सोसाइटी वाले क्रिटिक होते हैं, वो बोलते हैं कि भाई अलग-अलग सोसाइटीज़ के अलग-अलग स्टैंडर्ड होते हैं सही और गलत के, और इस तरह से कोई एक स्टैंडर्ड की ये चीज़ें न्याय संगत हैं। जैसे मान लो कि कुछ सोसाइटीज़ में कुछ चीज़ें न्याय संगत लग सकती हैं, किसी में हो सकता है कि वो न्याय संगत ना लगे। तो अलग अलग बहुत डिवीजन होंगे, तो कोई एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड नहीं होगा। जैसे यूटिलिटी में तो है, हर जगह है, प्लेजर पेन इंक्रीज हो रहा है तो आप नाप लो। justice बहुत डिफरेंट सोसाइटीज़ में अलग अलग हो सकता है, तो इस वजह से भी इसको लोग क्रिटिक करते हैं कि ये अप्रोच उतना सही नहीं है। एक तीसरा थिंकर है जो अलेक्जेंडर मैकेंटायर नाम है, वो virtue ethics के बारे में बातें करते हैं और वो क्रिटिक करते हैं कि देखो भाई, justice वाली व्यवस्था में ये हैबिट में कन्वर्ट नहीं होता। वर्च्यू जो अब हम आगे बातें करेंगे virtue ethics के बारे में, उसमें एक फ़ायदा ये है कि वो लोगों की हैबिट में होता है। जैसे कोई सच बोलने की हैबिट में है, उसका वो गुण है, वो सच बोलेगा ही। लेकिन न्याय है, बहुत लोग को पता है कि क्या न्याय है अन्याय है, उसके बाद भी वो न्याय अन्याय फॉलो नहीं करेंगे, तो ethics रियल में कन्वर्ट ही नहीं होगा और सोसाइटी उस हिसाब से चल ही नहीं पाएगी। तो इस वजह से भी justice वाले अप्रोच को क्रिटिक किया जाता है। तो दोस्तों ये थे लार्जर क्रिटिक जो justice approach के हैं। justice approach क्या है, उसको आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे लिंक कर सकते हैं और कैसे वो राइट वाले अप्रोच से कनेक्टेड है। बहुत बार हम वीडियो बनाएंगे जहाँ पे justice और राइट को कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे और सारी चीज़ें इंटरमिक्स है। ये नहीं है कि जैसे पॉलिसीज ज़्यादातर जो बनती हैं utilitarian अप्रोच पर बनती हैं, उनको उनके ऊपर जो क्लेम आता है लोगों का कि भाई मुझे राशन मिला है नहीं मिला, मेरा राशन दो, वो राइट पे आता है। ये ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग कहाँ से आई है, वो justice को लेके आई है। तो सब अप्रोचेस कनेक्टेड हैं, बस ये अलग अलग लेंसेज हैं ताकि आप ज़्यादा बेहतर तरीके से, ज़्यादा डीप तरीके से चीज़ों को देख पाएँ। इस वीडियो में इतना ही। जो भी वीडियो आपको चाहिए वो कमेंट करके बताएं। मेरा नाम है संदीप और लगातार बने रहिए, देखते रहिए और जो भी चीज़ें आपको चाहिए वो बताने की कोशिश कीजिए और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि काफ़ी इफर्ट्स लगाने पड़ते हैं वीडियो बनाने में। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।